हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा दसवीं, जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 91 समझाऊँगी, जिसकी डेट है मेरे पास 26 February 2021। आज की वर्कशीट में भी हम चैप्टर नंबर सिक्स त्रिभुज, इसकी रिवीजन करेंगे। तो ये रिवीजन टू है हमारे पास, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। तो question number one to four तो आपको यहीं दिख रहे हैं वर्कशीट के। उसके बाद question number five to eleven, तो थोड़ी सी बड़ी वर्कशीट है आज की, क्योंकि इलेवन क्वेश्चन है और लगभग लगभग सब में हमारे को सिद्ध करना है कुछ ना कुछ, ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं। पर वर्कशीट बहुत इंपॉर्टेंट है आज की, क्योंकि त्रिभुज वाले चैप्टर के लगभग क्वेश्चन इसमें हमारे कवर हो गए हैं। चलो देखते हैं। यहाँ पर लिखा है हमारे पास त्रिभुज एबीसी में बिंदु बी और ई क्रमशः भुजाओं ए सी और बी सी पर इस प्रकार स्थित है कि डी ई जो है वो समांतर है ए बी के। यदि A D, D C, B E, C E ये आपको दे रखा है, लेकिन एक्स के रूप में दे रखा है, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। देखो यहाँ आपसे कह रहा है एक त्रिभुज है एबीसी, तो हमने भी एक त्रिभुज बना लिया एबीसी, ठीक है। अब वो हमसे कह रहा है जो डी और ई है वो ए सी और बी सी पे है, मतलब ए सी पे जो है वो डी है और बी सी पे जो है वो ई है। वो इस तरीके से स्थित है कि ये दो जब आप जोड़ दोगे इन्हें डी ई को, तो वो ए बी के समांतर हो जाएँगे, ठीक है ना। तो वही चीज हमने सेम जैसे जैसे बोला वैसे वैसे हमने बना लिया। और ये सारी चीजें दे रखी थी तो ये सारी चीजें मैंने यहाँ पर लिख दी जो जो मुझे दे रखी थी, ठीक है। अब मुझे एक्स का मान ज्ञात करना है, तो देखो बीपीटी के अकॉर्डिंग अगर हम देखें, जब ये दोनों ये समांतर है, ठीक है ना, तो इसका मतलब ये दोनों त्रिभुज सिमिलर होंगे, ठीक है, समरूप होंगे। तो अब हमने क्या किया, सी डी अपॉन में ए डी और ई सी अपॉन में बी ई कर दिया, दिस अपॉन में दिस और दिस अपॉन में दिस कर दिया। अब कई बच्चों को दिक्कत होती है कि बीपीटी है क्या चीज। देखो लास्ट वर्कशीट में हमने बीपीटी का कथन किया था, बस सिद्ध नहीं किया था, तो मैंने भी आपको सिर्फ कथन ही लिखवाया था क्योंकि क्वेश्चन में कथन ही लिखने को आया था। लेकिन आज की ही वर्कशीट में आप एक क्वेश्चन ऐसा है जिसमें बीपीटी को पूरा सिद्ध भी करना है, तो वर्कशीट देखिएगा जरूर आप एंड तक, तो आपको ये पता चल जाएगा कि बीपीटी है क्या चीज, इसको कैसे हम पूरे को सिद्ध करते हैं, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रमेय है ये हमारे पास, ठीक है। चलिए फिलहाल तो यहाँ देख लेते हैं जो हमारे को ये दिया है, सी डी की जगह सी डी का मान रख दिया, ए डी की जगह ए डी का मान, ई सी की जगह ई सी का, बी ई की जगह बी ई का, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया है यहाँ पर। ये तो टू एक्स स्क्वायर बन गया, यहाँ पर पहला नंबर और ये दूसरा ब्रैकेट ये रहा, फिर ये दूसरा नंबर और ये दूसरा ब्रैकेट, ठीक है। अब इसको x को टू एक्स से किया और x को वन से इंटू किया, थ्री को टू एक्स से किया और थ्री को वन से इंटू किया, ठीक है ना। बस सॉल्व किया है मैंने और कुछ नहीं किया, तो मैंने यहाँ से x का मान निकाल लिया। अब मुझे x का ही मान निकालना है इस क्वेश्चन में, ठीक है ना। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ कह रहा है आपसे यदि ए बी त्रिभुज ए बी सी किसके समान है, त्रिभुज डी ई एफ के, ठीक है, तो जिसमें यहाँ पर हमारे को कोण ए दे रखा है, कोण ई दे रखा है, तो हमें सी कोण का मान निकालना है। तो देखो मैंने यहाँ दो त्रिभुज बना लिए, समरूप त्रिभुज है ये दोनों के दोनों। जब ये समरूप त्रिभुज हैं तो जितना मेरा कोण ए होगा उतना ही मेरा फिर कोण डी होगा, तो वो चीज़ मैंने यहाँ लिख दी। उसी तरीके से जितना मेरा कोण ई होगा उतना ही मेरा कोण बी होगा, तो वो भी मैंने यहाँ लिख दी। तो यहाँ मेरा ये कोण बी निकल गया 56। तो मुझे कोण सी निकालना है। अब तो मैं बहुत आसानी से सी निकाल सकती हूँ। कैसे? एक त्रिभुज के अंदर हमारे पास तीनों कोणों का योग 180 होता है, तो ए कोण भी मुझे पता है, बी कोण भी पता है, तो यहाँ से कोण सी निकल जाएगा 79। अगर मुझे कोण एफ बोलता तो मैं वो भी निकाल सकती थी, क्योंकि वो कोण सी के बराबर ही होता है कोण एफ, तो वो भी निकल जाता मेरा 79। ठीक है ना। तो ये तो आसान सा क्वेश्चन था। चलिए थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ आपसे कह रहा है त्रिभुज पी क्यू आर में पी क्यू जो है वो लंब किस पे है, क्यू आर पे, और डी भुजा क्यू आर पर स्थित है। यदि P Q P R Q D D R ये सब आपको दे रखे हैं ए बी सी डी की फॉर्म में, और कह रहा है ए बी सी डी धनात्मक इकाई हो तो सिद्ध कीजिए, तो आपको ये सिद्ध करना है। सबसे पहली बात तो आप क्वेश्चन समझिए यहाँ पर क्या है। आपके पास एक त्रिभुज है जिसमें मैंने ये त्रिभुज बना लिया पी क्यू आर, जो मुझसे कह रहा था वही मैंने यहाँ बना दिया। ये मुझसे कह रहा है कि जो पी डी है ना वो लंब है क्यू आर पे, तो वो मैंने पी डी यहाँ बना दी। तो इसका मतलब अब ये भी मेरा समकोण त्रिभुज हो गया और ये वाला त्रिभुज भी समकोण त्रिभुज हो गया। ठीक है, और जो जो चीजें दे रखी थी वो सब चीजें मैंने यहाँ पर लिख दी। अब मैंने जब ये समकोण त्रिभुज थे तो ये मुझे सिद्ध करना है, तो मैंने इनमें क्या किया, पाइथागोरस प्रमेय लगा दी। वो क्या होती है, कर्ण का स्क्वायर जो है वो किसके बराबर होता है, आधार के स्क्वायर के और लंब के स्क्वायर के। वही चीज मैंने यहाँ लिख दी। तो पहले एक बार इस त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लगा दी, एक बार इस त्रिभुज में, दोनों से मैंने यहाँ पर लगा दी, ये नहीं दोनों। ये आपको पता है नब्बे डिग्री के सामने वाला हमेशा कर्ण होता है। अब पी क्यू मुझे पता था ए, तो ए लिख दिया, पी डी नहीं पता छोड़ दिया, क्यू डी पता था सी, तो सी लिख दिया। तो यहाँ से मैंने पी डी का मान निकाल लिया। उसी तरीके से जब दूसरे त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लगाई, पी आर पता था लिख दिया, पी डी नहीं पता था, डी आर पता था लिख दिया, तो पी डी निकाल दिया यहाँ से। देखो आप देख रहे हो दोनों ही समीकरण में आपके पास पी डी का मान निकला, तो इन दोनों को मैं बराबर रख सकती हूँ। तो वही चीज मैंने यहाँ की दोनों समीकरण को हल किया, एक और दो से इन दोनों को बराबर रख दिया। अब मैंने क्या किया, इस बी स्क्वायर को इधर ले आई तो ये माइनस का हो गया, और इस सी स्क्वायर को उधर ले गई तो ये प्लस का हो गया। बस A square minus B square, A plus B, A minus B, C square minus D square, C plus D, C minus D, और आपको ये यहाँ पर यही यहाँ सिद्ध करना है। तो ये आपका यहाँ सिद्ध हो गया, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन में है, यहाँ आकृति आपको दी गई है, कह रहा है एंगल एम जो है, कोण एम कोण क्यू के बराबर है, मतलब कि ये दोनों कोण बराबर है 46। तो x को ए बी सी, ए बी तथा सी के रूप में व्यक्त कीजिए। आपको x का मान निकालना है, लेकिन ए बी सी के रूप में निकालना है, मतलब जो भी x का मान आएगा ना वो ए बी सी के फॉर्म में आएगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले पता है मैंने क्या किया, ये जो छोटे वाला त्रिभुज है ना, ये, इसको इस बड़े वाले त्रिभुज के क्या किया मैंने यहाँ पर समरूप बना दिया। तो दो चीज़ें चाहिए, दोनों चीज़ें मुझे बहुत आसानी से मिल रही थी यहाँ पर ये रही। एक तो मुझे दे ही रखा है क्वेश्चन में कि दोनों कोण जो है वो बराबर है 46 डिग्री के। दूसरा दोनों में जो ये के वाला कोण था, ये उपनिष्ठ था तो मैंने यहाँ पर लिख दिया उपनिष्ठ, यहाँ लिख दिया दिया। तो इसका मतलब ये दोनों त्रिभुज मेरे ए ए से क्या हो गए, समरूप हो गए। जैसे ये दोनों त्रिभुज समरूप हो गए तो इसका मतलब के क्यू अपॉन में एम के एम हो जाएगा और के पी अच्छा ये वाला मैंने ले लिया के पी नहीं लिया, क्यों? क्योंकि मुझे एक्स का मान निकालना था तो क्यू पी अपॉन में एम एल हो जाएगा। ठीक है ना? के पी लेने की ज़रूरत नहीं, अगर उसकी बात करता तो उसको ले लेते इसकी जगह पे। के क्यू मुझे सी पता है के एम मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ जो ये के एम है, इन दोनों को जोड़ के ही तो आएगी बी प्लस सी तो वो मैंने लिख दिया। क्यू पी मुझे पता है यहाँ पर एक्स है और एल एम मुझे पता है यहाँ पर ए है। बस एक्स का मान निकालना है, इस ए को इधर ले गई, ये सी के साथ मल्टीप्लाई का हो गया, अपॉन में बी प्लस सी ऐसी एक्स का मान आ गया ए बी सी की फॉर्म में, और आपको यही यहाँ पर निकालना था। ठीक है? तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। इसमें कह रहा है न्यून कोण त्रिभुज ए बी सी में पी एस लंब है किस पे? क्यू आर पे तो सिद्ध कीजिए, आपको ये सिद्ध करना है। सबसे पहली बात ना, इसमें करेक्शन है, यहाँ पर तो क्यू आएगा और यहाँ पर क्यू आर के बाद क्यू एस भी आएगा, ये नहीं है, आप इसे करेक्शन को सही कर लीजिएगा। ठीक है, तो आपके पास यहाँ एक कोण त्रिभुज दे रखा है पी क्यू आर, इसमें क्या है आपके पास पी एस जो है वो लंब है क्यू आर पे, तो आपको ये सिद्ध करना है। अब देखो इसे सिद्ध कैसे करेंगे, क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से समझना, आसान है मुश्किल नहीं है। देखो जब मेरे को ये त्रिभुज दे रखा है ना, तो ये नब्बे डिग्री है, इसका मतलब ये भी नब्बे डिग्री होगा। तो एक मेरे पास समकोण त्रिभुज ये हो गया और एक ये हो गया, इन दोनों त्रिभुज में मैंने पाइथागोरस प्रमेय लगा दी, तो ये रही। अब इस वाले से ना मैंने पी एस का मान निकाल लिया, तो इस क्यू एस को मैं दूसरी साइड ले गई तो माइनस का हो गया। पी एस का मान देखो मैंने इसलिए निकाला क्योंकि ना यहाँ पर ऊपर वाली जब मैं पहली समीकरण देखूँ ना तो उसमें मेरे को पी एस दे रखा है और कुछ भी ऐसा नहीं है जो सेम हो दूसरी समीकरण वाले से, तो मैंने पी एस का मान निकाल लिया। अब इस मान को मैंने क्या किया, यहाँ पर समीकरण एक में रख दिया। ठीक है, आप यहाँ लिख देना समीकरण एक में रखें, तो समीकरण एक ये लिखी मैंने, देखो पी आर ऐसी है, P R square, P S की जगह मैंने इतना पोर्शन लिख दिया, P Q square minus Q S square, S R ऐसी है। अब पी क्यू स्क्वायर ऐसी है, देखो क्यू एस यहाँ देखो आप आकृति में ये है, इसको मैं ये लिख सकती हूँ, इस इस पूरे में से क्यू आर में से इतना माइनस कर दूंगी तो क्यू एस ही तो आएगा, तो वो चीज़ मैंने यहाँ लिख दी। ये स्क्वायर ऐसी है, ये ऐसी है, ये तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया, तो इसको मैंने खोल लिया, A square plus B square minus two A B, P Q square ऐसे लिखा है, एस आर स्क्वायर ऐसे लिखा है। ठीक है, अब देखो ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो अंदर मैंने सबके साइन चेंज करके इनको बाहर निकाल लिया, तो उनसे क्या हुआ, ये दोनों कट हो गए, तो फाइनली अब मेरे पास ये बचा। अगर आप देखो तो ये आ तो यही रहा है, लेकिन साइन अब भी आगे पीछे है, कुछ प्लस का है कोई माइनस का, ऐसे है, कोई बात नहीं, अभी आगे थोड़ा सा और सॉल्व होगा। अब मैंने इस एस आर की जगह क्या किया, ये वाला जो एस आर था ये, इसकी जगह ये पूरा क्यू आर में से इस क्यू एस को माइनस करके लिख दिया। लिख सकती हूँ मैं एस आर को, ये बिल्कुल लिख सकती हूँ ना, क्यों, जब आप पूरे क्यू आर में से क्यू एस को माइनस करोगे तो एस आर ही बचेगा। अब ये पी क्यू स्क्वायर ऐसी है, क्यू आर स्क्वायर ऐसी है, इसको अंदर इंटू किया इस क्यू आर के साथ तो ये आ गया, इस टू क्यू आर को इस क्यू एस से इंटू किया तो ये आ गया। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो इन दोनों को सॉल्व किया है तो प्लस टू क्यू आर में से माइनस क्यू आर गया तो प्लस का क्यू आर बचा, ये ऐसे लिखा है और ये आपके पास ऐसे। अब आपके पास साइन के साथ जो आपको सिद्ध करना था वो सिद्ध हो गया है। तो क्वेश्चन में थोड़ी सी करेक्शन थी, बस वो आप सही कर लीजिएगा, बाकी क्वेश्चन तो ये बहुत ही आसान था, सिर्फ आपको पाइथागोरस प्रमेय लगानी थी। जब भी समकोण त्रिभुज की बात करें तो 90% होता है पाइथागोरस प्रमेय तो लगेगी लगेगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ गए। कह रहा है सिद्ध कीजिए कि किसी वर्ग की एक भुजा पर बनाए गए समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल उसके विकर्ण पर बनाए गए समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का आधा होता है। देखो आपसे यहाँ पर कह रहा है कि एक सेकेंड, एक आपको वर्ग यहाँ दे रखा है, वो मैंने ये बना दिया, इसकी एक भुजा पर आपने क्या किया, एक समबाहु त्रिभुज बना दिया, तो मैंने ये वो समबाहु त्रिभुज यहाँ बना दिया सी बी एफ, इस वर्ग की एक भुजा पर। अब कह रहा है इसके विकर्ण पर बनाए गए समबाहु त्रिभुज, विकर्ण मतलब ये बी डी, अब इससे एक समबाहु त्रिभुज बनाया जो कि मैंने ये बनाया डी ई बी। अब वो मुझे कह रहा है कि ये आप सिद्ध कीजिए कि जो ये वाला त्रिभुज है सी बी एफ, ठीक है, इसका जो क्षेत्रफल आएगा वो इसके क्षेत्रफल से, जो ये वाला त्रिभुज है जिसको मैं शेड कर रहा हूँ, इससे आधा होगा, वो मुझे सिद्ध करना है। क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। आकृति आपको खुद बनानी है, एक वर्ग बनाना है, दो समबाहु त्रिभुज बनाने हैं, एक तो आपको वर्ग की भुजा से बनाना है और दूसरा आपको वर्ग के विकर्ण से बनाना है। सीधा आपको ये करना है, जो वर्ग की भुजा से आपने त्रिभुज बनाया है ना, उसका क्षेत्रफल जो है वो आधा होगा जो आपने विकर्ण से बनाया हुआ है, ठीक है। सब चीजें मैंने यहाँ लिखी है, देखो दिया है क्या क्या दिया है हमारे को ये सब, ठीक है, और हमारे को सिद्ध क्या करना है, ये करना है, ठीक है ना। अब देखो आप जो ये वर्ग है इसका जो विकर्ण होता है ना, इसका एक सूत्र होता है ये अंडर रूट टू और भुजा, ये इसका सूत्र होता है। तो भुजा मैंने यहाँ पर बीसी ले ली, कोई सी भी ले सकते हो क्योंकि वर्ग की सारी भुजाएँ बराबर होती हैं। अब जो ये क्षेत्रफल है सीबीई, इस वाले समबाहु त्रिभुज का और इस वाले समबाहु त्रिभुज का, इनका मैंने क्या किया, यहाँ पर अनुपात निकाल लिया। तो सूत्र होता है root three by four into में भुजा का स्क्वायर, तो भुजा मैंने इसमें ले ली बीसी, ये ली, और इसमें मैंने भुजा ले ली डीबी, आप कोई सी भी ले सकते हो, मैंने डीबी ले ली, ठीक है। अब डीबी तो मैंने अभी ऊपर ही निकाला था बीसी रूट टू, तो मैंने इसकी जगह ये रख दिया और ये बीसी स्क्वायर ऐसी है, ये तो कट ही हो गया। यहाँ से जब मैंने इसको खोला पूरे को तो ये आया, तो ये तो कट गया, तो यहाँ क्या बचा वन बाय टू, और आपको यही यहाँ पर सिद्ध करना था। तो ये सिद्ध हो गया कि जो समबाहु, समबाहु त्रिभुज हमने भुजा से बनाया था उसका जो क्षेत्रफल है वो आधा है किससे, जो समबाहु त्रिभुज हमने विकर्ण से बनाया था, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर सेवन है आप पे, एक समबाहु त्रिभुज है आपके पास ए बी सी, जिसमें ए डी जो है वो लंब है बी सी पे। तो आपको ये सिद्ध करना है कि थ्री ए स्क्वायर जो है वो फोर ए डी स्क्वायर के बराबर होगा। ठीक है, सबसे पहले जब त्रिभुज की बात कर रहे हैं तो फिर एक त्रिभुज ही बना लेते हैं और उसमें लंब है तो वो लंब भी डाल देते हैं। अब आप देखो यहाँ पर आपके पास जो ये ए बी डी है ये नब्बे डिग्री का एक समकोण त्रिभुज बन रहा है। इसमें मैंने पाइथागोरस प्रमेय लगा दी, A B is equals to B D plus A D square. अगर आप सिद्ध में देखो जो सिद्ध करना है उसमें ए बी और ए डी चाहिए, ए बी तो मिल रहा है, ए डी भी मिल रहा है, लेकिन ये बी डी एक्स्ट्रा है, इसको हटाना पड़ेगा तभी सिद्ध हो पाएगा। देखो मैं बी डी को ये लिख सकती हूँ कि वो बी सी का आधा है, क्योंकि लंब डाला है तो बराबर भागों में बटा होगा, तो वही चीज़ मैंने यहाँ लिख दी। अब बी सी की जगह मैं ए बी लिख सकती हूँ, क्यों? क्योंकि ये समबाहु त्रिभुज है, उसकी तीनों भुजाएं बराबर है। लिख दिया बी सी की जगह ए बी लिख सकते हैं ना। अब बस इसका वर्ग किया, इसका वर्ग किया, ये लिखा हुआ, ठीक है। इसको मैं इधर ले गई, ये रहा आधार बराबर, ये हर एक जैसे किए दोनों के, तो ये आ गया थ्री ए बी स्क्वायर, और ये फोर यहाँ डिवाइड का था, इधर आके मल्टीप्लाई का हो गया और आपका यहाँ पर सिद्ध हो गया जो आपको सिद्ध करना था। तो बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन था, बस आपको आकृति बनानी आनी चाहिए कि आकृति कैसे बनाए और उसमें क्या करें। फिर बोलूंगी जो भी समकोण त्रिभुज वाले क्वेश्चन होते हैं उसमें ज़्यादातर नाइन्टी परसेंट चांस होते हैं कि पाइथागोरस प्रमेय लगती ही लगती है। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट हमसे क्या कह रहे हैं यहाँ पर, एक समबाहु त्रिभुज है ए बी सी, यहाँ भी समबाहु त्रिभुज की बात कर रहे हैं, में भुजा बी सी पर बिंदु बी इस प्रकार है कि बी डी जो है वो one by three B C है। देखो कह रहा है एक त्रिभुज तो है ए बी सी और इसमें ना बी सी पे हमने क्या किया है, डी पॉइंट लिया है। अब वो इसका मध्य बिंदु नहीं है, ये रहा, तो ये रहा डी पॉइंट। इस तरीके से लिया है कि वो जो ये बी डी है इतना पोर्शन जो है वो पूरी भुजा के वन थर्ड है। ठीक है, हमें सिद्ध क्या करना है कि नाइन ए डी स्क्वायर जो है वो सेवन ए बी स्क्वायर होगा। तो इसमें मैं पाइथागोरस प्रमेय नहीं लगा सकती, क्यों? क्योंकि मेरे पास यहाँ कोई भी समकोण त्रिभुज नहीं है। सबसे पहले मैंने लिख दिया, दिया है ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है। फिर मैंने लिख दिया सिद्ध क्या करना है, ये करना है मुझे। रचना मैंने क्या की, अब मैंने यहाँ खुद रचना कर ली, ए ई जो है वो लंब होगा बी सी पे, तभी तो वो पाइथागोरस प्रमेय मैं लगा पाऊंगी, लगा पाऊंगी ना, तो अब ये कर दिया मैंने। ठीक है, अब मैंने माना जो इस त्रिभुज की तीनों भुजाएं हैं ना वो एक्स है, क्योंकि तीनों बराबर होंगे, वो समबाहु त्रिभुज है इसीलिए। अब देखो मुझे ये गिवन था, तो इस बी सी की जगह तो मैं एक्स लिख सकती हूँ, तो मैंने वही चीज़ यहाँ कर दी। ठीक है, एक और चीज़ यहाँ पर है कि जो ये बीई है, इतना पोर्शन जो है ये दो पार्टों से बना हुआ है, बीई किससे, B D plus D E से। अब बी डी तो मुझे पता ही है एक्स प्लस थ्री है, वो मैंने यहाँ एक्स अपॉन थ्री है, वो मैंने यहाँ लिख दी। अब बात आती है यहाँ पर डी ई की, डी ई नहीं पता छोड़ दो, अब बी ई रह गया, तो बी ई तो बी सी का आधा होगा ना, क्यों? क्योंकि हमने ए ई जो है वो लंब डाला था बी सी में, तो फिर ये दोनों तो आधे होंगे बी सी के, जितना बी सी है उसका आधा बी ई होगा, उसका ही उतना ही आपका ई सी होगा। तो बी सी मैंने एक्स माना है तो मैंने यहाँ एक्स रख दिया, तो ये आ गया मेरा एक्स बाई टू।
ठीक है, अब मैंने इसको हल किया यहाँ पर पूरा, इसको इधर ले आई, माइनस का हो गया, ठीक है, या फिर आप इसको इधर ले जाओ, माइनस का हो जाएगा, और यहाँ से मैंने डी ई का मान निकाल लिया, ये रहा, हर एक जैसे करके मैंने यहाँ पर किसका, डी ई का मान निकाल लिया, तो वो मेरा आ गया एक्स बाई सिक्स। अब उसी तरीके से मैंने एक त्रिभुज लिया यहाँ ए ई बी और एक त्रिभुज मैंने यहाँ पर लिया है ए ई डी। तो पहले आप आकृति में देखो, यहाँ एक बार आकृति में से इसे हटा देती हूँ ताकि मैं आपको ये दिखा सकूँ, ठीक है ना। तो एक त्रिभुज मैंने ये लिया पूरा ए बी ई, ये वाला, और एक त्रिभुज ये छोटे वाला लिया जिसको मैं शेड करूँ। इन दोनों में मैंने पाइथागोरस प्रमेय लगा दी, ठीक है, ये रही वो पाइथागोरस प्रमेय दोनों के अंदर ही। आप पाइथागोरस प्रमेय लगा सकते हो, जिसमें क्या होती है, कर्ण का जो स्क्वायर है वो किसके बराबर हो जाएगा, आधार के स्क्वायर के और लंब के स्क्वायर के। ए बी मुझे पता है एक्स है तो एक्स स्क्वायर लिख दिया, ए ई नहीं पता, बी ई पता है मैंने अभी पीछे ही निकाली थी एक्स बाई टू, तो उसका स्क्वायर हो गया। तो ये ऐसे ही रहेगा, इसको खोल लिया x square upon four, A E ऐसे ही है, यहाँ से मैंने अपना ए ई का मान निकाल लिया, वो ये आ गया। अब जब मैंने ए ई डी वाले त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लगाई तो ये वो प्रमेय थी, तो ए डी नहीं पता है मुझे, छोड़ दो। ए ई मैंने अभी ऊपर निकाला ये ना, तो वो मैंने यहाँ रख दिया। डी ई मैंने यहाँ निकाला था तो मैंने यहाँ रख दिया। इसका स्क्वायर किया तो ये आ गया, इसका किया तो ये आ गया। इसका नहीं कहेंगे क्यों, क्योंकि देखो मैंने यहाँ ए ई स्क्वायर ही निकाला है तो डायरेक्ट वही पुट कर दिया। कई बच्चे इसको भी स्क्वायर कर देते हैं तो वो नहीं करना है। इन दोनों के हर एक जैसे नहीं है, दोनों के हर एक जैसे किए, बस अब कुछ नहीं किया है। अब मैंने सिर्फ इनको सॉल्व किया तो सॉल्व करके मेरा ये आ गया। अब बात आती है यहाँ पर कि आपको सिद्ध में यहाँ ए बी चाहिए था, लेकिन यहाँ एक्स स्क्वायर है। कोई बात नहीं, आपने ए बी, बी सी और ए सी को ही तो एक्स माना था, त्रिभुज की तीनों भुजाएं आपने एक्स मानी थी। तो अगर आपसे यहाँ क्वेश्चन में ए बी कह रहा है तो यहाँ ए बी लिख देना, अगर आपसे क्वेश्चन में यहाँ पर बी सी कह रहा है तो बी सी लिख देना एक्स की जगह, और अगर सी ए कह रहा है तो सी ए लिख देना। हमसे ए बी कह रहा था तो मैंने यहाँ पर ए बी लिख दिया और ये आपका यहाँ पर सिद्ध हो गया। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर का, बीपीटी। जो कई बच्चों को लग रहा है कि क्या है ये बीपीटी, कुछ नहीं है ये बीपीटी, बहुत आसान है ये बीपीटी। देखो लिखा है यहाँ पर आधारभूत समानुपातिका प्रमेय का कथन लिख के सिद्ध कीजिए। कथन मैंने नहीं लिखा है क्योंकि कथन यहाँ पर लिखा हुआ था, ठीक है। वो क्या था, यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक एक सेकेंड देखो यहाँ पर लिखा है प्रतिच्छेद करने के लिए एक, आगे का क्वेश्चन रह गया है मेरे से थोड़ा सा, मैं आपको बोल देती हूँ, आपको वैसे तो ये कथन याद ही होगा, हमने अपनी लास्ट वाली वर्कशीट में भी तो लिखा था, ठीक है। तो इसके आगे क्या होता है यहाँ पर कि एक रेखा खींची जाए तो सिद्ध कीजिए कि अन्य दो भुजाओं भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित होती हैं। तो क्या कह रहा है, अगर आप एक त्रिभुज की एक भुजा से ठीक है, उसके कोई समांतर रेखा खींचो जो बाकी की दो भुजाओं पर जो है भिन्न अलग अलग बिंदुओं पर उन्हें छू रही है, तो फिर जो दो भुजाएं हैं ना वो क्या होगा आपकी सेम अनुपात में विभाजित हो जाएंगी। मतलब कि आपको क्या सिद्ध करना है, अगर मैं आकृति से बनाऊं तो मैंने यहाँ पर एक त्रिभुज यहाँ पर ये बना लिया एबीसी, ये रहा। ठीक है, आप ये कथन पूरा लिख देना नीचे, या मैं ऐसा करती हूँ इसको ना नीचे लिख ही देती हूँ, कहीं आपका ये लिखने से रह जाए। ठीक है, वो एक लाइन यहाँ पर रह गई है लगाने से, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ रेखा खींची जाए। आपको कॉपी में ये कथन भी लिखना है, ठीक है। तो यहाँ लिखा है तो सिद्ध कीजिए कि अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती हैं। ठीक है, अब ये कथन आपका पूरा हो गया, ठीक है ना। यहाँ चलिए अब हम समझे अपनी आकृति में इसको हमें करना कैसे है। देखो यहाँ पर करना कैसे है आपको, मैंने यहाँ पर एक त्रिभुज बना लिया एबीसी, जिसमें मैंने डीई समांतर रेखा ली। तो इसका मतलब अब मुझे अभी बोला गया था जो समांतर रेखा होती है वो बाकी की दो भुजाओं पर क्या करती है, भिन्न भिन्न बिंदुओं पर करती है। तो डी और ई है, तो इसका मतलब ए डी जो है अब अपॉन में D B is equal to A E upon में ई सी, ये मेरे बराबर होंगे, ये मुझे सिद्ध करना है, ठीक है ना। तो अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित करती हैं, ये मुझे सिद्ध करना है। अब मैंने यहाँ पर देखो कंस्ट्रक्शन रचना मैंने यहाँ पर खुद से करी, वो क्या की, मैंने यहाँ पर बीई और सी डी को जोड़ा, ये दोनों जो नीचे वाले इन्हें जोड़ दिया। दूसरा डी ई डी एम जो है ना मैंने ए ई पे लंब डाल दिया और ए डी पे लंब डाला ई एन, तो वो ये डाल दिया। आकृति आपको पूरी समझ में आ गई। एक त्रिभुज बनाया, उसमें एक समांतर रेखा बनाई, उसके बाद उस रेखा से नीचे जो बी और सी थे, जो दो यहाँ पर हमारे पास बिंदु थे, उन्हें जोड़ दिया और दो लंब डाल दिए मैंने, ठीक है। अब मैं इसको जरा यहाँ पर हटा देती हूँ ताकि मैं आपको आगे जो इसकी प्रमेय है वो समझा सकूँ। तो देखो अब मैंने पता है यहाँ पर क्या किया, पहले इस वाले त्रिभुज का एरिया निकाला, किसका, ए डी ई का, ठीक है। अगर मैं आपको ये हाईलाइट करके बताऊं मैं किसकी बात करूं, इस वाले का, तो इसका एरिया मैं दो तरीके से निकाल सकती हूँ। देखो कैसे, एक बार मैं इसको आधार मान लेती हूँ और इसको ऊंचाई मान लेती हूँ, तो एक एरिया आ जाएगा half into B into H से। एक बार मैं ए ई को आधार मान लेती हूँ और डी एम को ऊंचाई मान लेती हूँ, तो इसका मतलब इस एक त्रिभुज के दो बार दो तरीके से क्षेत्रफल निकल सकते हैं। तो वही दोनों मैंने यहाँ पर निकाल दिए। देखो ये रहे, दिखाती हूँ कहाँ पर है ए डी ई, एक बार वो ई एन वाले को जो ऊंचाई मानी थी और एक ए डी ई ये रहा, दोनों से मैंने एक एक निकाल दिया, ठीक है। उसी तरीके से अब नीचे अगर आप देखो तो एक त्रिभुज आपके पास ये बनना है ए सॉरी डी बी ई और एक त्रिभुज आपके पास ये बनना है डी ई और सी। तो इन दोनों त्रिभुज का भी मैंने क्षेत्रफल निकाल दिया, ठीक है ना। तो वही हाफ बी इंटू एच से ही निकाला, तो वो ये रहा, एक ये रहा और एक ये रहा। तो इसका मतलब मेरे पास चार चतुर चार क्या आ गए, क्षेत्रफल आ गए चार त्रिभुज के। त्रिभुज तो तीन ही है, लेकिन क्षेत्रफल मेरे पास यहाँ पर चार आ गए, ठीक है। अब जिनकी ऊंचाई एच जो है, ई एन और ई एन है, उनको डिवाइड कर दिया, और जिनकी ऊंचाई डी एम और डी एम है, मतलब सेम सेम ऊंचाई वालों को मैंने यहाँ पर डिवाइड कर दिया। तो इसका मतलब समीकरण एक और दो को किया और समीकरण तीन और चार, चार को मैंने भाग कर दिया, ये लिखा हुआ है, ठीक है। तो दिस अपॉन दिस हो जाएगा, इसको इससे अपॉन कर दूंगी तो ये दोनों के क्षेत्रफल ये रहे, हाफ से हाफ कट गया, ई एन से ई एन कट गया, ये बचा। उसी तरीके से इन दोनों को किया, हाफ से हाफ कट गया, डी एम से डी एम कट गया, ये बचा, ठीक है। अब आप एक चीज यहाँ पहले आकृति में देख लो, फिर मैं आगे दिखाऊंगी। देखो डी ई जो है, ये ये इसका, इस त्रिभुज का आधार है, उसी तरीके से इस वाले त्रिभुज का आधार भी यही है। जब सेम आधार होता है तो उन दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल जो है वो एक जैसा होता है, ठीक है। तो वो चीज मैंने यहाँ पर लिख दी, ये रही। अब जब इनका क्षेत्रफल एक जैसा है तो इसका मतलब ये तो दोनों बराबर ही होंगे। आप देखो ना, बी डी ई और डी ई सी, ये और ये, ये तो बराबर हैं। तो जब ये दोनों बराबर हैं, ये तो पहले से ही एक जैसे थे ए डी यू और ए डी ई, तो इसका मतलब अब ये और ये जो है वो इक्वल होंगे। और मुझको यहाँ पर यही सिद्ध करना था कि ये दोनों जो है हमारे वो इक्वल होंगे। तो ये रहे मेरे वो इक्वल, यहाँ पर मैंने ये लिख दिया इक्वल, और ये मेरा सिद्ध हो गया। तो ये थी मेरे पास बीपीटी, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका कथन भी और इसका सिद्ध भी। कुछ नहीं करना है, एक त्रिभुज है उसमें हमने एक समांतर रेखा बनाई, उसके अंदर दो हमने लंब खुद से डाले, ये रहे दो लंब हमने खुद से डाले। फिर इसमें तीन त्रिभुज बन रहे थे, मैंने उन तीनों का क्षेत्रफल निकाल लिया, लेकिन एक त्रिभुज का क्षेत्रफल मैं दो तरीके से निकाल सकती थी, तो दोनों तरीके से निकाल दिया। फिर जिनकी ऊंचाई एक जैसी है उनको डिवाइड कर दिया, और जिनकी दो त्रिभुज की ऊंचाई एक जैसी है उनको डिवाइड कर दिया। फिर मुझे पता है कि जिनके आधार एक जैसे होते हैं उन त्रिभुज का क्षेत्रफल जो है वो बराबर होता है, बस उसके बाद ये मेरा अपने आप ही यहाँ पर सिद्ध हो जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन आपका। उसी के साथ क्वेश्चन नंबर टेन भी इंपॉर्टेंट है, वो भी प्रमेय ही है। पाइथागोरस प्रमेय का कथन लिख के सिद्ध कीजिए। लास्ट वर्कशीट में सिर्फ कथन आया था, यहाँ सिद्ध करने को भी आया है, ठीक है। मैंने कथन नहीं लिखा, यहाँ लिखा हुआ है, क्योंकि एक समकोण त्रिभुज में एक कर्ण विश एक में कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। तो कथन आप यहीं से लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम यहाँ पर सिद्ध देखते हैं कैसे किया हमने। देखो आसान है ये, ज्यादा मुश्किल नहीं है। इतना तो आपको पता है कि इसमें जो ये कर्ण है, कर्ण आएगा कहाँ से? मैंने पता है सबसे पहले एक त्रिभुज बना लिया, और इस पे एक ये लंब डाल दिया है, ठीक है। यहाँ पर आप डी लिख दीजिएगा, ये मैं लिखना भूल गई थी, यहाँ डी। बी डी जो है वो लंब है किस पे, ए सी पे, मैंने लिख दिया है रचना में, मैंने ये किया है। तो इसका मतलब प्रूव आपको करना है ए सी स्क्वायर जो है वो A B square plus B C square है, ठीक है, क्योंकि ये भी नब्बे डिग्री होगा, कर्ण लंब डाला है तो मैंने। अब मैंने क्या किया, एक बार ये वाला त्रिभुज लिया और इसको बड़े वाले त्रिभुज से, ये दोनों सिमिलर होंगे, एक जैसे त्रिभुज है, ठीक है। कौन सा, ये छोटे वाला ए बी डी और जो ये पूरा बड़े वाला बन रहा है ये पूरा ए बी सी, ठीक है। तो मैंने यहाँ लिख दिया कि ये समरूप है। जब ये समरूप है, कैसे समरूप है, ये थ्योरम 6.7 से समरूप है। थ्योरम यहाँ आपको पूरी लिखने की और समझाने की जरूरत नहीं है, बस आप थ्योरम 6.7 भी लिख दोगे तो भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब जो ए डी है वो अपॉन ए बी होगा और ए बी जो है वो अपॉन ए सी होगा। अब मैं इस ए बी को इधर ले गई तो ये मल्टीप्लाई किया तो यहाँ स्क्वायर हो गया और इन दोनों को इधर ले आई। उसी तरीके से फिर मैंने अब ये वाला त्रिभुज लिया और ये बड़े वाला त्रिभुज लिया, तो फिर ये दोनों भी समरूप होंगे थ्योरम 6.7 के उससे। तो होगा क्या, अब मेरा जो ये सी डी है अपॉन में बी सी हो जाएगा, ठीक है, और क्या होगा, बी सी जो है वो अपॉन में किसके हो जाएगा, ए सी के हो जाएगा, ठीक है। तो वो मैंने यहाँ लिख दिया। अब इस बी सी को मैं उधर ले गई हूँ और इन दोनों को इधर ले आई, तो यहाँ से मेरे पास दो समीकरण बन गई। इन दोनों समीकरण को मैंने यहाँ पर जोड़ दिया, ये रहा। जोड़ने पे देखो इसमें और इसमें मैं लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से जोड़ा है, आर एच एस को, और राइट हैंड साइड, ठीक है, आर एच एस को एक साथ जोड़ा और एल एच एस को एक साथ जोड़ा है। जोड़ने पे मेरे पास यहाँ पर ए सी और यहाँ पर ए सी है, इसको मैंने उभयनिष्ठ कर लिया तो ये बचा। जब इन दोनों को जोड़ूंगी तो ए सी ही आएगा, क्योंकि ये रेखा ऐसी थी, यहाँ पर ए था मेरे पास, ठीक है, यहाँ पर सी था और यहाँ डी था। तो आप ए डी को डी सी में जोड़ोगे तो ए सी ही आएगा। A C square is equal to A B square plus B C square. लो हो गया आपका सिद्ध पाइथागोरस प्रमेय, और आपको इसमें सिद्ध ही यही करनी थी, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन पे आ गए हम, क्वेश्चन नंबर 11 पे। आसान क्वेश्चन है ये भी, थोड़ा सा लेंदी है, ज्यादा नहीं है पर आसान है। कह रहा है दी गई आकृति में ए बी समांतर है पी क्यू के, समांतर है सी डी के। A B C D P Q तीनों चीज दे रखे हैं, हमें ये सिद्ध करना है। सबसे पहली बात समांतर क्या क्या है, एक तो ये वाली रेखा, एक ये वाली और एक ये वाली, ये तीनों समांतर है, ठीक है। सिद्ध करने के लिए हमने क्या किया, पहले मैंने ये बड़े वाला त्रिभुज ले लिया, ए बी और डी, ये पूरा बड़ा, ठीक है, और एक ये छोटा त्रिभुज ले लिया मैंने यहाँ पर पी, ये छोटा मैंने शेड पूरा शेड कर दिया, पी डी क्यू। इन दोनों को मैंने समरूप कर लिया। कैसे किया, दो कोण चाहिए होते हैं, मिल रहे हैं बिल्कुल आसानी से। एक में तो ये दोनों डी वाला कोण जो है, ये वाला, ये कोण मेरे पास उभयनिष्ठ है दोनों ही केस में, ठीक है। दूसरा एक मेरे पास ए बी क्यू जो है, ए बी क्यू ये वाला कोण जो है ये, और पी डी क्यू ये वाला कोण जो है, ये मेरे संगत कोण है। क्यों? क्योंकि ये वाली और ये वाली जो रेखा है मेरी समांतर रेखा है, तो ये संगत कोण हो गए, मिल गए दो कोण, तो ये दोनों त्रिभुज मेरे समरूप हो गए ए ए से। अब जब ये दोनों त्रिभुज समरूप हैं तो इसका मतलब D Q upon D B होगा, D Q अपॉन में डी बी होगा ये पूरा, ठीक है, और पी क्यू, ये पी क्यू है, पी क्यू अपॉन में ये ए बी होगा, ठीक है ना। पी क्यू भी मुझे पता है जेड है और ए बी मुझे पता है एक्स है, तो उनका मान मैंने यहाँ रख दिया और एक समीकरण बना ली, ठीक है। अब सेम वही मैंने यहाँ पर क्या किया है, फिर दोबारा दो त्रिभुज लिए, अब की बार कौन कौन से लिए दिखाती हूँ। देखो एक तो मैंने यहाँ पर लिया है, एक सेकेंड, मैंने एक त्रिभुज देखो यहाँ पर लिया पी बी क्यू, ये वाला पी बी क्यू, इधर वाला, ये वाला, मैं आपको यहाँ पर ये शेड करूँ। और एक और त्रिभुज इसके साथ लिया मैंने C B D, C B D, ये पूरा, अगर मैं इसको यहाँ पर ऐसे ले जाऊँ सी बी डी, ये इन दोनों त्रिभुज में भी मैंने सेम वही किया। तो इसका मतलब जब ये दो त्रिभुज मैंने समरूप थे तो ये भी थे, वही सेम चीज, एक कोण उभयनिष्ठ आएगा और एक मेरा संगत कोण आएगा। तो दोबारा सिद्ध नहीं किया मैंने यहाँ पर उन्हें, ठीक है। तो इसका मतलब अब मेरा जो बी क्यू है वो डी बी के अपॉन में होगा, ठीक है, और is equal to Z upon Y होगा। जेड मतलब ये पी क्यू अपॉन में हमारे पास सी डी हो जाएगा, तो वो चीज़ मैंने यहाँ लिख दी। तो यहाँ से मेरे पास दो समीकरण बन गई, इन दोनों समीकरण को मैंने यहाँ पर क्या किया, जोड़ दिया। अब देखो जोड़ने पे मैंने आर एच एस को आर एच के आर एच एस के साथ जोड़ा और एल एच एस को एल एच एस के साथ। तो देखो यहाँ पर मेरा आया था डी क्यू और बी क्यू, तो जब आप इस डी क्यू को बी क्यू में जोड़ोगे तो आपका डी बी तो आएगा, तो वो मैंने यहाँ लिख दिया और नीचे भी वही लिखा था, कट होके ये तो मेरा वन बन गया। अब इसमें से और इसमें से मैंने क्या किया, जेड को उभयनिष्ठ कर लिया, वो ये रहा। अब इस जेड को मैं इधर ले आई यहाँ पर नीचे, तो वन अपॉन जेड आ गया। तो लो ये मेरा यहाँ पर सिद्ध हो गया और यही मुझे यहाँ पर सिद्ध करना था, ये ये करना था ना आपको सिद्ध, ये तो ये यहाँ पर सिद्ध हो गया, ठीक है। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर 11। इसी के साथ हमारी ये वाली वर्कशीट कंप्लीट हो गई है, वर्कशीट नंबर 91। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.